दस इस्त्रियों को संतुष्ट कर देगा यह उपाए और साथ ही मिलेगी घोडे से ज़्यादा ताकत देखें दोस्तो अगर इस नुस्के को कोई व्यप्ति करेगा तो उसे घोडे से भी अधिक शक्ति प्राप्त होगी और वह कई महिलाओ को भी संतुष्ट कर सकेगा आज हम आपको बताने जा रहे हैं साफेद प्याज का एक ऐसा प्रयोग जो बिल्कुल सस्ता सा है और जिसको आप हर रोज करेंगे तो ये सो साल तक की आयू में भी हने को इस्त्रियों के साथ आपको संतुष्ट रख सकेगा कमजोरी नाम क्या होता है सब भूल जाएंगे दोस्तो ये जानकारी बताने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे यूट प्रियोज लेकर आते रहें दोस्तो ये है प्रियोग जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ काफी वर्षों पहले एक हाकीम साहब ने बताया था और अनेक योन दुलब रोगों पर इसके चमतकार परभाव किये गए हैं दोस्तो सैकडों लोग इससे फायदा उठा इस शक्तिवर्दक उपाय को बनाने के लिए आपको केवल दो ही चीजों की अवशक्ता होगी वो है 25 सफेद प्याज और शुद सैद आवशक्ता अनुसार अब इस उपाय को बनाना कैसे है थोड़ा जान लीजिए दोस्तो सबसे पहले प्याज का चिलका उतार लीजिए औ परतेक प्याज पर सुलाई की मदद से या कोई अन्य नुकुली चीज आठ दस छेद कर लीजिए ऐसा आपको हर एक प्याज पर करना है अब छेद करने के बाद आप इन सारे प्याज को किसी कांच के डिबे में डाल लीजिए दोस्तो एक बात का ध्यान रखें कि कांच का आप कितना भी बड़ा लें या छोटा उस बरतन में केवल तीन से चार ही प्याज डालना है यानि कि आप ऐसा समझें कि जैसे आप एक किलो का डिबा लेकर आए हैं तो उस डिबे में आपको तीन से चार तक ही प्याज डालने हैं और उसे पूरा शेहद से भर देना है अग दोस्तो अब इस डिबे को 45 दिनों तक ठक कर रख दीजिए 45 दिन बाद आपको बेजोड योन शक्ति वर्धक उपायत तयार हो जाएगा अब इसका प्रयोग कैसे करना है ये थोड़ा जान लीजिए दोस्तो हर रोज रात को सोने से एक घंटा पहले बना हुआ मुरब्बा एक नग खा लीजिए इसको रोजाना खाने से आप में घोडे से भी ज्यादा बल आ जाएगा शरीर में खून की आप उर्टी हो जाएगी और चेहरा टमाटर जैसा खिल जाएगा और बुढ़ापे का अनुभव तो कभी होगा ही नहीं सदा जवान बने रहेंगे दोस्तो दूसरा प्रयोग है यह अईरवेदिक कैपसूल दोस्तो यह पूरी तरीके से अईरवेदिक है इरोटिकन का कैपसूल दोस्तो इसे खाकर आप अपने शरीर में उर्जा का संचार कर सकते हैं आपके शरीर में जितनी भी कमिया हैं वो सारी कमिया इस कैपसूल से दूर हो सकत क्योंकि इसमें इस्तिमाल किया गया है शिलाजीत, आशवगंधा, बाला जैसी जड़ी बूटियों का जिससे आपके शरीर में खूब सारी ताकत आ जाएगी दोस्तों आज के समय में कोई भी जड़ी बूटी ओरिजनल मिलना मुश्किल है इसलिए हमने बड़ी मुश्किल से आप लोगों के लिए ये आईरवेदिक कैपसूल ढूंडा है इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में दे रहा हूँ जिसे आप खरीद कर भी अपने शरीर को मजबूत और ताकतवर बना सकते हैं दोस्तो सदा जवान बनना चाहते हैं इन परियोगों को करने के साथ ही आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना होगा कि इन परियोगों को करते समय आप खटी चीजें फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक, धुमरपान आदी का सेवन नै करें नै इस परियोग का संपूर्ण फायदा लेने के लिए आपको प्रियोग काल के पर्थम 25 दिन तक संभोग नहीं करना है और उसके बाद भले ही निरंतर संभोग करते रहें, कुछ नहीं होगा, इन योन शक्ति वर्थक से इस तरह की ताकत मिलेगी जिसके आगे सब दवाएं फैल हैं, दोस्तो दवा लेते समय मन को सदैव शांद रखें, हमेशा इस तरी गमंड के बारे में सोचने से धातु कमजोर होती है और शक्ति का नाश होता है, बोज शरीर से बहुत से तेज का नाश होता है, ये प्रियोग उन लोगों के लिए बताया, जो लोग अपनी शादी शुदा जिंदगी से परे जिन्होंने समय में ही वीर्य पात के जरिये अपनी शक्ति का नाश कर लिया है, या योन शक्ति वर्दक उपाय खोई शक्ति को वापस लाने के लिए बहुत अचुग औश्दी है, इसके सेवन से शरीर में शक्ति की कोई कमी नहीं आती है, वीर्य हमेशा लबालब बना रह इसलिए आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं, तो दोस्तो आपको इसकी जानकारी कैसी लगी, अगर वीडियो कुछ समझ नहीं आया हो, तो आप वीडियो को एक बार और देख लीजिए, दोस्तो हम पूरी कोशिश करते हैं, कि आपको वीडियो में ही पूरा अच्छे से बता ताकि आपको पूछने की आवश्चकता ही ना हो, पर अगर आपको फिर भी कोई असमंजस है, तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं, हम आपका जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे, दोस्तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, एक नए नुस्के के साथ, तो धन्यवाद दोस्तों